नमस्कार, मैं हूँ स्नेहा और आप देख रहे हैं The News15. दोस्तों, हम सब जानते हैं कि चाय ज़्यादातर लोगों को काफ़ी पसंद होती है और लोग अपने दिन की शुरुआत भी चाय के साथ करते हैं। ये कहना गलत नहीं होगा फिर कि चाय किसी नशे से कम नहीं है और साथ ही चाय एक दवाई की तरह भी काम करती है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि इंडिया में अगर सिर दर्द हुआ तो चाय, आलस आ रहा है तो चाय, बारिश हो रही है तो चाय। चाय को एक तरह से देखा जाए तो वो लोगों की फीलिंग्स बन गई है। तो वहीं आपको बता दें कि कुछ विशेषज्ञों ने दावा किया है कि चाय को पीने से कुछ प्रकार की बीमारियों के खतरे से बचा जा सकता है। तो आइए जानते हैं इस बारे में। चाय को दुनिया के हर कोने में पसंद किया जाता है। जगह और मौसम के हिसाब से लोग चाय को पीना पसंद करते हैं और चाय अलग-अलग तरह की हो सकती है। लेकिन वहीं बात करें सबसे फेमस चाय की तो लोगों को दूध वाली कड़क चाय को बहुत पसंद करते हैं। चाय ताजगी देने के साथ-साथ शरीर को काफ़ी फ़ायदा पहुंचा सकती है। चाय के जादुई और औषधीय गुण लेने के लिए चीनी यानी चाइना के लोग और जापान के लोग काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन करते हैं। लेकिन वहीं आपको बता दें कि रोज़ाना चाय पीने वालों में से कई लोग चाय के फ़ायदों से अनजान होते हैं और वह सिर्फ टेस्ट के लिए चाय को पीते हैं। आपको बता दें कि अब एक नई स्टडी में जिसमें चाय के फ़ायदों को लेकर बताया गया है, चाय में पॉलीफेनॉल्स पाए जाते हैं जो हेल्थ के लिए जाने जाते हैं। वहीं चाय में पाए जाने वाले कैटेचिन, थियाफ्लेविन्स और थेरुबिगिन्स जैसे यौगिक में कई cancer रोधी और कार्डियोप्रोटेक्ट गुण होते हैं जो विभिन्न तरीके से आपकी मदद करते हैं। तो वहीं एक नई रिसर्च में यह दावा किया गया है कि चाय cancer और दिल की प्रॉब्लम से लड़ने में मदद कर सकती है और डिमेंशिया जैसे खतरे को कम कर सकती है। चाय पीने से इन बीमारियों का खतरा कम होता है। चाय की पत्तियों में एंटीऑक्सीडेंट काफ़ी अधिक मात्रा में होती है जो ब्लड से हार्मफुल मोलेक्यूल्स को बाहर निकालने और सूजन को कम करने में मदद करती है। आपको बता दें कि रिसर्चर डॉक्टर टेलर वालेस ने बताया कि चाय एक ऐसी ड्रिंक है जिसे लोग आसानी से पी सकते हैं। अगर कोई इसका सेवन करता है तो वह स्वस्थ और लंबा जीवन जी सकता है। यूएसटी काउंसलिंग के मुताबिक काली, हरी और हर्बल चाय में फ्लेवोनॉइड्स अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। ये इम्यूनिटी को मजबूत करते हैं और बैक्टीरिया और वायरल संक्रमण से लड़ने में मदद करते हैं। एक दिन में एक से पाँच कप चाय पीने वाले लोगों में डिमेंशिया का खतरा कम होता है और यह भी बताया गया है कि कोई भी गर्म ड्रिंक स्ट्रेस को कम करने में मदद करती है और अलर्ट करती है, साथ ही साथ फोकस करने में भी मदद करती है। वहीं रोज़ाना एक कप टी स्ट्रोक या हार्ट प्रॉब्लम के जोखिम को चार प्रतिशत तक कम कर सकती है और युवाओं में मरने के जोखिम को डेढ़ प्रतिशत तक कम कर सकती है। अब आपको बताते हैं कि ज़्यादा गर्म चाय पीने से हो सकता है cancer का खतरा।
तो अब जहां हमने आपको बताया कि चाय पीने से जहां बीमारियों का खतरा कम होता है, तो वहीं गर्म चाय पीने से cancer का खतरा भी पैदा हो सकता है। आपको बता दें कि फ्लोइंट्स आंत में कुछ cancer के जोखिम को कम करने में मदद कर सकते हैं। अमेरिका के बोस्टन में Tufts university doctor Jeffrey Blumberg के मुताबिक रिसर्च ये बताती है कि चाय कई तरीके से इंसान को फ़ायदा पहुंचाती है, लेकिन वहीं एक स्टडी में यह चेतावनी दी गई थी कि अधिक गर्म चाय cancer के खतरे को बढ़ा सकता है। आसोफेगल cancer एक ऐसा cancer है जो भोजन की नली में कहीं भी हो सकता है। साठ साल से अधिक उम्र के लोगों में यह cancer पाया जाता है। 2019 में पब्लिश हुई एक रिसर्च के मुताबिक जो लोग गर्म चाय पीते हैं उन्हें थर्मल इंजरी होने का खतरा होता है और कप में चाय लेने और चाय पीने के बीच कम समय होने से लोगों में आसोफेगल cancer का खतरा अधिक हो जाता है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी दोस्तों, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ में अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा।